Hello friend, welcome to Nitan classes. इस वीडियो में आपको open and closed interval के बारे में बताऊंगा, जिसमें आपके ए और बी आपके रियल नंबर होंगे और ए की जो वैल्यू होगी वो लेस देन बी होगी, मतलब ए जो होगा बी से छोटा होगा। तो देखते हैं open interval. Open interval को मैं इस तरह के ब्रैकेट से रिप्रेजेंट करता हूँ, जिसका जनरलाइज फॉर्म जो होगा वो आप में एक्स की जो वैल्यू होगी ए से ज़्यादा होगी और बी से कम होगी। इसको, इसमें जो एंड पॉइंट होगा वो आपका इंक्लूड नहीं किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल देखते हैं, अगर आपका ब्रैकेट इस तरह से बना हुआ है open interval थ्री और फाइव, तो मैं थ्री को और फाइव को इंक्लूड नहीं करूंगा। इसमें जो वैल्यू होगी, जो आपकी एक्स की जो वैल्यू होगी वो थ्री से ज़्यादा होगी, जैसे थ्री पॉइंट ज़ीरो वन और फाइव से थोड़ा कम होगा। जो आपकी एक्स की वैल्यू होगी वो थ्री से ज़्यादा और फाइव से कम होगी, इन बिटवीन होगी थ्री और फाइव की।
नेक्स्ट है आपका Closed Interval. इस तरह से Closed Interval को रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें x की जो वैल्यू रहेगी वो आपकी a से ज़्यादा और इक्वल रहेगी और b से कम और इक्वल रहेगी। इसमें एंड पॉइंट को इंक्लूड किया जाएगा। फॉर एग्जांपल थ्री और फाइव है, आपका Closed Interval लगा हुआ है। इसमें आपकी थ्री और फाइव को इंक्लूड करेंगे और इसके बीच की जो वैल्यू रहेगी इसमें थ्री भी और फाइव भी इंक्लूड रहेगा। अगर आपका एक open interval हो और एक Closed Interval हो, उसको हम सेमी इंटरवल बोलते हैं। इसको रिप्रेजेंट करने के लिए आपका एक ओपन होगा, एक क्लोज होगा, एक क्लोज होगा, एक ओपन होगा। इसका जनरल फॉर्म इस तरह से लिखा हुआ है।
ए और बी में आपका open interval लगा हुआ है, तो ए और बी के जो बीच की वैल्यू होगी उसको काउंट करेंगे। इसमें दिया आपका open interval की जगह आपका Closed Interval दिया, तो Closed Interval में क्या होता है, इंक्लूड करते हैं, तो ए और बी भी आपके इंक्लूड होंगे। इसमें दिया आपका ओपन दिया हुआ है एक जगह और एक जगह क्लोज दिया, ये आपका क्लोज है और ये आपका ओपन है, तो ए को इंक्लूड करेंगे और बी को इंक्लूड नहीं करेंगे। ए में आपका open interval है, बी में आपका क्लोज है, तो ए को इंक्लूड नहीं करेंगे और बी को इंक्लूड करेंगे। अच्छा, एग्जाम्पल देखते हैं open and closed interval के। फर्स्ट एग्जाम्पल है, इसमें आपका दिया फोर दिया हुआ है, जिसमें आपका open interval लगा हुआ है और थ्री पर आपका Closed Interval लगा हुआ है। तो उसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, ओपन है तो आपको इंक्लूड नहीं करना है और क्लोज है तो आपको इंक्लूड करना है। तो जो जो वैल्यू वैल्यू होगी वो आपकी इस तरह की होगी, इन बिटवीन यहाँ से लेके यहाँ तक। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, इसमें माइनस टेन दिया हुआ है, इसमें आपका open interval लगा हुआ है और फोर में आपका भी open interval लगा है, तो माइनस टेन को इंक्लूड नहीं करना है और फोर को भी इंक्लूड नहीं करना है, तो इन बिटवीन यहाँ के जो वैल्यूज होंगी। नेक्स्ट एग्जांपल में आपका Closed Interval लगा हुआ है जीरो पर और थ्री पर आपका open interval लगा हुआ है, तो जीरो को इंक्लूड करेंगे और थ्री को इंक्लूड नहीं करेंगे। तो जो वैल्यूज होंगे वो आपकी ज़ीरो से लेके थ्री से कम होंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल आपका टू, टू में भी आपका Closed interval लगा हुआ है और एट में भी आपका Closed interval लगा हुआ है। तो टू आपका इंक्लूड होगा और एट भी आपका इंक्लूड होगा।